Work hard in silence, let your success be your noise. मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। जैसे जैसे हमारे Exams पास आते हैं, वैसे वैसे ही हमारे अंदर एक डर आता है, कहीं मैं एग्जाम क्लियर नहीं कर पाया तो क्या होगा। डर और फ्रस्ट्रेशन का होना हमेशा नेगेटिव नहीं होता है। अगर आप कोई प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसका अगर आपके अंदर डर आ रहा है कहीं नहीं हो पाया तो, ये डर ही तो आपको और ज़्यादा मेहनत करने के लिए इनकरेज करने वाला है। सोच के देखिए कि जो आपके अंदर ये डर आ रहा है, ये आपकी कमजोरी नहीं है, ये आपकी ताकत है। इसको ताकत की तरह देखिए। जैसे जैसे एग्जाम पास आता है, हम अपनी एफर्ट को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। और सपोज कि अगर कोई एग्जाम क्वालिफाई नहीं भी हुआ, तो कम से कम हमने अपने आप को और अच्छे लेवल पे तैयार तो किया। आप जो भी पढ़ाई कर रहे हैं, जो भी तैयारी कर रहे हैं, वो कभी बेकार नहीं होने वाली। ये ऐसा कुछ भी नहीं है कि कुछ ऐसा प्रोडक्ट था जो खराब हो गया टाइम के साथ ही। नॉलेज एक ऐसी चीज है जो कभी भी व्यर्थ नहीं जाती, वो कहीं ना कहीं आपके काम ही आती है। अगर एक एग्जाम कोई डिस्क्वालीफाई भी हो गया तो वो जो नॉलेज है, मीन्स वहां पे कुछ लैक रह गया है, कुछ कमी रह गई है। अब हमें वर्क करना है उस कमी पे, जो भी कमी रह गई है पहले हमें उसको दूर करना है और अगली बार हमें सेलेक्ट हो जाना है। तो हमेशा याद रखिए कि आप जो आज एफर्ट कर रहे हैं उसका फायदा आपको कल मिलने ही वाला है। Thank you.